मुझे पर्सनली clayart बहुत ज़्यादा पसंद है, सो मैंने सोचा चलो मैं बना लेती हूँ। जब मैं पिंटरेस्ट पर देखती हूँ ना कि वो इतने अच्छे से हाउस बना रही होती हैं और इतनी फिनिशिंग के साथ बना रही होती है ना, तो मुझे बहुत ज़्यादा होता है कि यार मैं भी ऐसा बनाऊँ। ऑफ कोर्स यार उनकी प्रैक्टिस होती है और वो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करते हैं, तभी उनकी इतनी इम्प्रूवमेंट है और काम इतना अच्छा वो कर रहे हैं। लेकिन अगर मैंने सोचा है कि मैं डेली भी प्रैक्टिस करती रहूँ clayart के साथ, तो हो सकता है कि मैं भी काफ़ी अच्छा बनाना स्टार्ट कर दूँ, काफ़ी इम्प्रूवमेंट आ ही जाए। सो मैंने पर्पल कलर की क्ले ली है और दो पैकेट लिए हैं, तब जाके ये बेस बनी है। बेसिकली अब जो भी मैं बनाऊँगी इसके ऊपर ही बनाऊँगी। सो मैंने सोचा एक हाउस बनाऊँगी छोटा सा और उसके ऊपर कुछ अलग से डिटेल वगैरह ऐड करूँगी। तो चलिए देखते हैं कि क्या बनता है। तो मिनी सा dollhouse बनाने वाली हूँ, उसके लिए मैंने पिंक कलर लिया है और अब मैं जो भी बनाऊँगी इस पिंक कलर के ऊपर बनाऊँगी। अब मैं छोटी छोटी डिटेल्स ऐड कर रही हूँ जो कि क्ले के साथ काफ़ी मुश्किल हो जाती हैं, कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, बट यार अगर ट्राई करें तो मैं कहती हूँ कि कोई भी काम मुश्किल नहीं है। तो यहाँ पर मैंने बनाया छोटा सा डोर। अब मैं बनाऊँगी जी छोटी सी विंडो, और विंडो के लिए मैंने कुछ ज़्यादा नहीं बनाया, बस सिंपल सा डॉट्स बना के उसके ऊपर मैंने लगा दिए, जिससे कि वो लगे कि यार ये विंडो है। तो अब मैं बना रही हूँ जिसके ऊपर कैप, बेसिकली मैं बना रही हूँ जी हाउस के ऊपर एक छत। तो छत के लिए मैंने लिया है ऑरेंज कलर और अब मैं इसके अंदर छोटी छोटी डिटेल्स ऐड कर रही हूँ जिससे कि वो मशरूम जैसा दिखे। तो अभी हमने इसके ऊपर ग्रीन कलर की लीव्स भी ऐड करने हैं। तो होप्स हो कि आप लोगों को अच्छा लग रहा हो। तो अभी तक तो अच्छा लग रहा है, आगे चल के देखते हैं कि मैं क्या बनाने वाली हूँ, किस तरह से बनाऊँगी। तो ऑरेंज कलर के ऊपर अब हम ग्रीन कलर के छोटा सा लीव्स ऐड करेंगे।
छोटा सा ये लीव्स ऐड करने का मकसद तो मुझे भी नहीं पता कि मैंने क्यों ऐड किया, बट यार इससे थोड़ा सा ना ये जंगल में रहने वाला हाउस हो तो उस तरह की लुक दी है मैंने। अब मैं बनाऊंगी जो इसके ऊपर सीढ़ी। अब मुझे ये समझ नहीं आ रही कि मैंने सीढ़ी क्यों बनाई है, because यार कि छत तो है ही नहीं कि जिसके ऊपर आप लोग सीढ़ी चढ़ के ऊपर चढ़ जाएं, बट पता नहीं मैं क्या कुछ बनाती रहती हूँ, मुझे खुद भी नहीं आइडिया है। तो होप सो कि आप लोग वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है गाइस। और अगर कोई चीज़ अच्छी नहीं भी लगी है तो बता देना कि अच्छा नहीं लगा। Bye bye.